हे एवरीवन, नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं Flipkart Axis bank credit card के बारे में, बिकॉज इस क्रेडिट कार्ड को करंटली ना डिवैल्यूएट कर दिया गया है। डिवैल्यूएट मीन्स वैल्यूएशन है, जो आपको ऑफर्स मिलते थे ना, जो रिवार्ड पॉइंट्स मिलता था, वो सारे के सारे कम कर दिया गया है। फॉर एग्जाम्पल, कभी यहाँ पर हमें फाइव परसेंटेज तक का cashback मिलता था, बट अब करेंटली सिर्फ और सिर्फ वन पॉइंट फाइव परसेंट का cashback मिलता है। ऐसा क्यों? इसके पीछे मल्टीपल्स ऑफ रीजन हो सकते हैं, वो हम जानेंगे, और कौन कौन से चार्जेस अब आपको यहाँ पर लगने वाले वो भी हम जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना देरी। अगर हम Flipkart Axis bank credit card की बात करें, एक समय पर ये zero annual fees and zero joining fees थी, बट करेंटली अब आपको यहाँ पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ का annual fee देना पड़ सकता है। हाँ, कुछ समय पहले ये दो लाख रुपए का अगर आप स्पेंड करते तो एनुअली तो वो वेव ऑफ हो जाता था, बट अब करेंटली थ्री पॉइंट फाइव लाख रुपए आपको एज ए स्पेंड करना पड़ेगा। इसके अलावा जो आपको यहाँ पर, अ, cashback मिलता था more than two three four percentage तक का ऑन एयरपोर्ट्स और होटल्स में, अब उसे वन पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया है। तो यहाँ पर जो लोग होटल्स में इन क्रेडिट कार्ड्स को यूज़ करते थे, again because of that reason अब शायद इसकी रिच वो भी शायद इस क्रेडिट कार्ड को छोड़ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जब भी हम अपने N P S, that means की नेशनल पेंशन स्कीम, इस टाइप की जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स होती थी ना, जब हम वहाँ पर इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू से पेमेंट करते थे तो वहाँ पर हमें अराउंड जीरो पॉइंट सेवन फाइव या फिर जीरो पॉइंट एट जीरो परसेंटेज तक का ना cashback मिल जाता था। अब उसे कंप्लीटली हटा दिया गया है और ये कब से लागू होगा? ट्वेल्थ अगस्त से, ये इनका डेट है। इसके अलावा ये जो भी cashback थी इन पर ना कोई कैप नहीं था, बट अब करंटली एक लिमिट भी लग चुका है कि इस लिमिट तक जो है आपको यहाँ पर cashback. अब इन सब के पीछे मेन रीजन क्या हो सकता है? लाइक मिंत्रा पे जो हमें cashback मिलता था फोर पॉइंट फाइव परसेंटेज तक का, अभी वन पॉइंट फाइव परसेंट क्यों हो गया? तो करंटली ये देखने को मिला है कि मिंत्रा ना एक और बैंक के साथ कोलैब करके एक और क्रेडिट कार्ड को लेकर आई है, जिसके थ्रू से सेवन पॉइंट फाइव परसेंटेज तक का cashback मिल रहा है, जिस वजह से यहाँ पर Axis bank credit card ने दैट्स वी थॉट कि ऐसा कुछ है रीज़न, दैट्स वाई यहाँ पर जो Axis bank credit card ने इस इन रिटर्न्स को या फिर cashback को ना कम कर दिया है, फाइव परसेंट से वन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास लेकर आ गई है। इसके अलावा और भी बहुत सारे सेक्शंस पे ना अपने कैशबैक्स को डाउनफॉल कर दिए, डिक्रीज कर चुके हैं। अब इसके पीछे रीजंस मल्टीपल्स हो सकते हैं। अब इसके पीछे क्या एग्जैक्ट रीज़न है ये क्रेडिट कार्ड्स डिटेल में नहीं बताती हैं, बट हाँ अब मैटर करता है कि आप इस क्रेडिट कार्ड के साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं नहीं। If you wanted to continue with that credit card, इसके पीछे आपके पास ना स्ट्रॉन्ग रीजन होना चाहिए। पहला रीज़न, अगर आप एक लॉयल कस्टमर है Flipkart के, जहां पर आप कंटिन्यूसली शॉपिंग करते रहते हैं, आपके, अ, मंथली ट्वेंटी थाउजेंड थर्टी थाउजेंड के आसपास स्पेंडिंग हो जाती है, तो आप इस क्रेडिट कार्ड के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। Otherwise you can skip that. और स्टिल आप ना इसे फ्री क्रेडिट कार्ड के थ्रू से यूज कर सकते हैं as a free credit card, but इसके लिए आपको ना Axis Bank या फिर Axis bank Flipkart credit card customer sector पे, या तो फिर आप अभी भी इसे as a free credit card use कर सकते हैं, बट इसके लिए आपको कस्टमर सपोर्ट डेस्क पर ना बात करना होगा ताकि वो आपको ये ऑफर कंटिन्यू कर सके। अदरवाइज अगर आप एक लॉयल कस्टमर नहीं है, अगर आप कंटिन्यू Flipkart को ऐसे यूज़ नहीं करते हैं, that then from my point of view आप चाहे तो इसे चेंज कर सकते हैं या फिर क्विट कर सकते हैं, बिकॉज अब ये देखा जाए तो नॉर्मल यूजर्स के लिए फ्री नहीं रहा। सो अगर आप चाहें तो इसे क्लोज कर सकते हैं, क्लोज कर देना ही बेस्ट होगा, बिकॉज यहाँ पर आपको बाय डिफॉल्ट एनुअली चार्जेस देने पड़ रहे हैं एंड कैशबैक्स जो है वो ऑलमोस्ट कम हो चुके हैं। सो, इस केस में हम क्या कर सकते हैं? इस केस में हम अब एक अल्टरनेटिव क्रेडिट कार्ड चूज कर सकते हैं। सो, अगर आप जानना चाहते हैं कि which one is the alternative और best credit card instead of Flipkart Axis Bank credit card, तो आपको हमारी इस वीडियो को देखनी चाहिए। इस वीडियो में हमने डिटेल में best alternative credit cards of Flipkart Axis Bank credit card के बारे में बताया है, जिसके थ्रू से आप जान सकते हो कि which credit card can be the best for you. आशा करता हूँ दैट्स ऑल। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो यूजफुल इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। किसी टाइप की कोई भी क्वारी या फिर फीडबैक होना प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, बिकॉज आपकी फीडबैक हमें आइडिया देती है कि कैसे हम अपने वीडियोस को और भी इंप्रूव कर सकते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thanks for watching this video. जय हिंद।